सो हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस प्यारे से प्लेटफॉर्म SSP knowledge hub पर, जहां पर हम करियर रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस बनाते हैं और आप सभी स्टूडेंट्स को ये बहुत ज़्यादा मोटिवेशन भी मिलता है एंड साथ ही साथ एक आइडिया भी मिलता है यार कि जहां एक तरफ हम लोग सिर्फ इंजीनियरिंग और नीट की बातें करते हैं, उसके अलावा भी बहुत सारी ऐसे ऐसे अमेजिंग करियर ऑप्शन है जहां पर आप बहुत अच्छा अर्न कर सकते हो और अपने लाइफ को एक नई डायरेक्शन दे सकते हो। ठीक है, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा बिकॉज आप में से बहुत सारे विद्यार्थियों की बड़ी ज़बरदस्त डिमांड आई थी कि ssp sir हमें जो है forensic scientist के ऊपर एक वीडियो चाहिए। तो मैं इस वीडियो के अंदर बच्चों आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ forensic scientist से रिलेटेड जो हमने रिसर्च किया हुआ है कि क्या स्कोप होता है, इसमें काम कैसे मिलता है एंड कौन-कौन सी बेहतरीन कॉलेजेस हैं इंडिया में, इसके लिए क्या ऑप्शन है और बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम इस वीडियो के अंदर साझा करेंगे आप सभी बच्चों से, स्टूडेंट से, क्योंकि अधिकांशतः हमारी जो चैनल है उसके जो व्यूअर्स हैं वो सभी स्टूडेंट्स ही हैं। आप लोग मुझे मेरे फिजिक्स वाले चैनल से जानते हो, सो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड साथ ही साथ do not forget to press the bell icon because लगातार जो है वीडियोस हम वीकली चैनल पर अपलोड करते रहते हैं। तो चलिए बात करते हैं कि इस forensic scientist कैसे बनते हैं। सबसे पहले सवाल ये आता है कि वाई forensic scientist. तो देखो यहाँ पर ना वर्ड आ जाता है साइंटिस्ट। अब यहाँ पर ना उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा स्कोप हो जाता है जिनको सोचना बहुत अच्छा लगता है। ये सोचना नहीं कि मेरे मार्क्स कैसे आएंगे, लेकिन ये सोचना कि यार ये काम कैसे होता है। आपने कुछ आ, कह सकते हैं कि छः सात महीने पहले एक वेब सीरीज़ आई थी, काफ़ी पॉपुलर चर्चा में रही थी और दैट वाज असुर। बहुत अच्छा मैसेज था उसमें कि किस तरीके से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आने वाले समय में इंसानों पर इतना हावी हो जाएगा कि उसके सारे जो डेटा है, जो सारे इन्फॉर्मेशन है, वो किसी और कंपनी के पास होंगे या किसी और देश के पास होंगे और कैसे हम बर्बाद हो सकते हैं। तो बड़ा अच्छा मैसेज था। उसमें आप लोगों ने धनंजय का किरदार देखा होगा, फिर उसमें एक डॉक्टर रहती है मोहतरमा, उनका भी किरदार आप लोगों ने देखा होगा। तो आपने ये भी देखा होगा कि किस तरीके से क्राइम सीन पर जाते हैं साइंटिस्ट और इन्वेस्टिगेट होता है सब कुछ, रिसर्च होता है और जो अपराधी होता है, जो ये सारा का सारा क्राइम करता है, उन तक पहुंचा जाता है। तो बेसिकली बस मैं इतना कहना चाहता हूँ कि ये फील्ड उन लोगों के लिए नहीं है जो ना सिर्फ किताबों में पढ़े रहते हैं। ये फील्ड उन लोगों के लिए है जो यार बहुत ज़्यादा उनको रिसर्च में इंटरेस्ट आता है। अब देखो टैग लग जाता है साइंटिस्ट, ऊपर से हमारी गवर्नमेंट के लिए काम करने का मिल जाता है, हमारे देश के लिए काम करने को मिल जाता है, साथ ही साथ बहुत सारे प्राइवेट एजेंसीज में भी काम करने को मिल जाता है। तो आप सबसे पहले ये समझ लीजिए कि क्लास ट्वेल्थ आपका साइंस स्ट्रीम होना चाहिए, plus you should be very enthusiastic in research. अगर आप रिसर्च में बहुत एंथुसियास्टिक हैं then this field is for you, आप हंड्रेड परसेंट इसके लिए बने हुए हैं। लेकिन सिर्फ किताबों का ज्ञान नहीं चलेगा, आपको थोड़ा सा इससे ऊपर उठ करके बढ़ना पड़ेगा, करेक्ट। अब अगर देखिए मैं बात करूं क्वालिफिकेशन की, इसकी कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या-क्या चाहिए, तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि आपका क्लास ट्वेल्थ साइंस स्ट्रीम तो पक्का होना ही चाहिए। साथ ही साथ आप इसमें रिसर्च करते वक्त यानी कि जो आपकी पढ़ाई है वो आपको किन किन डिग्री से होकर के गुजरना पड़ेगा, ट्रेनिंग वगैरह से होकर गुजरना पड़ेगा। तो बीएससी आपको करना पड़ेगा तीन साल के लिए, एमएससी इन forensic science उसके बाद दो साल का कोर्स होता है।
उसके बाद आप चाहे तो अपने इंटरेस्ट के हिसाब से आप पीएचडी भी कर सकते हैं। पीएचडी का एक अपना अलग ही ऑरा होता है, आप सभी जानते ही है ना। तो कुल मिलाकर के तीन साल और ये दो साल, इन पाँच सालों के अंदर आपको बीच बीच में रिसर्च, प्रैक्टिकल, ट्रेनिंग, बहुत सारी चीज़ों से होकर के गुजरना पड़ेगा। लेकिन एक बहुत अच्छा ऑप्शन है उन स्टूडेंट्स के लिए जो सोचते हैं कि सिर्फ नीट में ही मेरा जो है करियर है और मैं डॉक्टर ही बनना चाहता हूँ, तो आप इस फील्ड को ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें किसी भी तरीके की कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का कोई बकैती नहीं है एंड आप आसानी से ना आसानी से इसके अंदर जा सकते हैं और अपना करियर बना सकते हैं। देखिए, एक होता है कि भेड़ चाल, मतलब जो पूरी दुनिया कर रही है हम वही करें, और एक होता है यार कि कुछ हम अलग ट्राई करें। तो ये कुछ जो अलग ट्राई करने वाले लोग होते हैं ना, ये उनके लिए है, ठीक है। फिर class twelfth science stream, BSc in forensic science, फिर आपका पीजी डिप्लोमा के थ्रू भी आपका forensic science हो सकता है। क्लास ट्वेल्थ में आपका साइंस स्ट्रीम एमबीबीएस के थ्रू भी जा सकते हैं, एमडी इन फोरेंसिक मेडिसिन के थ्रू भी आप जो है इसके अंदर जा सकते हैं। तो कुल मिलाकर के मोटा मोटा कि आप लोगों का साइंस स्ट्रीम होना चाहिए और तीन साल का बीएससी और एमएससी करने के बाद जो है आप लोगों को अच्छा खासा इसके अंदर पोस्टिंग वगैरह मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें करियर के ऑप्शन की कि इसमें कौन-कौन से करियर ऑप्शन अवेलेबल होते हैं, तो देखो एक होता है क्राइम सीन इन्वेस्टिगेटर, यानी कि जहाँ पर क्राइम हुआ है, जहाँ पर अपराध हुआ है, चाहे किसी की हत्या हुई है, चाहे कोई आ, कुछ भी सीन वगैरह आप समझ ही रहे हैं, जहाँ पे ऐसा कुछ जगह होता है तो वहाँ पर जाना, उसको इन्वेस्टिगेट करना। फिर एक होता है एनालिस्ट, यानी कि जो क्राइम सीन से रिलेटेड सारी चीज़ों के सबूत जुटाता है कि भाई यहाँ पे इसका पर्स गिरा है, यहाँ पर इसका मंगलसूत्र गिरा है, इस यहाँ चूड़ी गिरी हुई है, बिंदी गिरी हुई है, जो भी है। महिलाएं हैं तो अधिकतर ये चीज़ें दिख जाती हैं, पुरुष होते हैं तो उनका जो वैलेट होता है उससे आइडिया लग जाता है। फिर एक होता है फोरेंसिक स्पेशलिस्ट, एक होता है क्राइम लैब एनालिस्ट, जो आपने मूवी के अंदर देखा था कि लैब में जाने के बाद पता चलेगा कि इंसान का गला घोट करके अगर मृत्यु किया गया है, हत्या की गई है, मारा गया है, तो कितने बजे इसने भोजन किया होगा, कितने बजे डेथ हुई है, और इन्होंने जो है क्या खाया होगा, कि क्या पिया होगा, ड्रिंक लिया है कि नहीं, वो सारी चीज़ें जो होती है वो क्राइम लैब एनालिस्ट के अंडर आती है। फिर एक होता है क्राइम सीन टेक्नीशियन, टेक्निकल चीज़ों से रिलेटेड वो होता है क्राइम सीन इन्वेस्टि टेक्नीशियन। फिर होता है एक forensic science एग्जामिनर, और एक होता है आपका forensic scientist, जो कि इन सबसे एबव होता है। तो आप मोटा मोटा कह सकते हैं कि स्कोप ऑफ वर्क दुनिया भर गया यार, ये मैं बहुत ही बेसिक लेवल पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, और आप बोलेंगे तो इसमें से किसी एक चीज़ पर मैं बहुत डिटेल वीडियो भी बना सकता हूँ। तो आपके कमेंट जो है बच्चों सराखों पर है, मेरे प्यारे विद्यार्थी जो भी मुझे देख रहे हैं इस वक्त, सुन रहे हैं दोस्तों, मैं कह सकता हूँ, तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा। आपको किसी भी स्कोप ऑफ वर्क में अगर डिटेल वीडियो चाहिए तो हम उस पर डिटेल में भी चर्चा कर लेंगे। चलिए आइए, अब ये काम किस तरीके से करते हैं, तो देखिए examination of examination of evidence, बहुत सारे क्या होते हैं सबूत जुटाए जाते हैं, बहुत सारे दुनिया भर के सबूत जुटाए जाते हैं कि क्या खाया, क्या पिया, कब निकला था घर से, किससे किससे बात किया था, तो उसके बेसिस पर ये सारी चीज़ें वर्क करती हैं। फिर एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ टेस्ट, बॉडी में जितने भी तरह के टेस्ट हो सकते हैं, ब्लड टेस्ट एक एग्जांपल के तौर पर मान के चलिए, तो वो सारा का सारा उसका एडमिनिस्ट्रेशन होता है। फिर इंटरप्रिटेशन ऑफ डेटा, जो भी आपके पास में सबूत जुटाए हैं उसका इंटरप्रिटेशन होता है और फिर बाद में एक कंक्लूजन पर आया जाता है, एक रिपोर्ट तैयार की जाती है। इस तरीके से जो हमारे forensic scientist होते हैं कुछ इस प्रकार से वो काम करते हैं। अच्छा, स्किल की क्या-क्या ज़रूरत है इसके अंदर, हाउ टू अपस्केल, मतलब आपको कैसे पता चले कि इसमें कौन-कौन से स्किल की आवश्यकता है और आप इस चीज़ के लिए बने हैं कि नहीं बने हैं। तो देखिए उसमें होता है सबसे पहले हैंड ऑन प्रैक्टिस, ठीक है, chromatography, DNA sampling, analytical skill, updated with current technique. जो भी टेक है, नॉट टेक्निक मैं कहूँ, लेकिन जो भी टेक्नोलॉजी आज लगातार हमारे देश में आ रही है या पूरी दुनिया में आ रही है, उस टेक्नोलॉजी के बारे में आपको पूरा एकदम डिटेल पता होना चाहिए। नेटवर्किंग आपको आनी चाहिए, सर्टिफिकेशन होना चाहिए। फिर उसके बाद हंट की बात करें, यानी कि जॉब कहाँ कहाँ पर आपको मिल सकता है, तो देखिए गवर्नमेंट एजेंसीज है, प्राइवेट लैब है, फिर आपका रिसर्च इंस्टीट्यूट है एंड इन्फोर्समेंट डिपार्टमेंट है, लॉ इन्फोर्समेंट डिपार्टमेंट है, यहाँ पर भी आप लोगों को जो है मिल सकता है ऑप्शन। कंटिन्यू लर्निंग, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट मैंने रखी हुई है ये बात यहाँ पर कि आपके अंदर लर्निंग की एक स्किल होनी चाहिए, आप लगातार सीख रहे हैं। कई बार क्या होता है कि हम किसी एक चीज़ से आइडिया नहीं लगा पाते हैं कि यार यहाँ पर जो क्राइम हुआ है वो सही है, गलत है, कैसे हुआ है, कुछ पता नहीं चल पाता। लेकिन वो कहते हैं कि हम अपने अनुभव के बेसिस पर ही सीख पाते हैं। तो एक एक्सपीरियंस आप लोगों को मिलता है और वो तभी आता है कि जब आप लगातार सीखने की चाहत रखते हैं, ठीक है। सैलरी की अगर हम बात करें तो हमारे देश में आप लोगों को पता ही है सैलरी जो है वो बहुत कम नहीं है तो बहुत ज़्यादा भी नहीं है। 3 से 4 लाख रुपए मिलते हैं फ्रेशर्स को ईयरली, बट बहुत सारे उसके साथ साथ गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं। लेकिन अगर हम बात करें अदर कंट्रीज़ में तो जो इसके लिए स्ट्रक्चर है वो काफ़ी ज़्यादा है। अगर मैं बात करूं कि कैलिफोर्निया जैसे जगह पर, तो ऑब्वियस सी बात है जहाँ क्राइम बहुत ज़्यादा होता है तो वहाँ पर ये है ninety eight thousand four hundred U S dollar, यानी लगभग 81 लाख पर एनम जो मिलता है वो फॉरेन के अंदर मिल जाता है। न्यूयॉर्क हो गया और ये सारी जगह पर जो है ये सैलरी स्ट्रक्चर है। टॉप फॉरेंसिक कॉलेजेस की अगर हम बात करें ग्रेजुएशन के लिए तो हमारा है National Law School of India University N L S I O Bangalore, Faculty of Law D U, National Law University Delhi, and then we have NALSAR University of Law Hyderabad, फिर N U J S Kolkata, S L S Pune, I L S Pune, G N L U Gandhinagar और बी एच यू बनारस। तो भोले बाबा की नगरी में भी जो है forensic scientist बनने का एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, ठीक है। तो आप जो है इनके ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च कीजिए, आप देखिए कि आप कहाँ कहाँ पर जो है जा सकते हैं। आपके शहर के अंदर आप रिसर्च कीजिए, अगर आप किसी जगह पर रहते हैं तो गूगल के थ्रू इन्फॉर्मेशन निकालिए। बाकी आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको किस मुद्दे पर जो है बहुत डिटेल वीडियो चाहिए, तो हम उस पर डिटेल वीडियो पे भी बात करेंगे, ठीक है। मैं यही आप लोगों से कहना चाहूँगा कि सब कुछ आप लोगों का नीट और जेई ही नहीं है, अब बहुत सारे करियर ऑप्शंस अवेलेबल हैं, लेकिन महंगी महंगी कोचिंग क्लासेस सेंटर कभी भी ये बात आपसे नहीं बताएगी क्योंकि उन्हें पता है कि उनका जो बिजनेस है, धंधा है, वो इसी से चलता है। लेकिन आप इस वक्त मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, और आप ये जानेंगे कि मैं हमेशा दिल से बातें करता हूँ, है ना। तो मैंने आपको बताया, तो अगर आपके ट्वेल्थ में कुछ आप सोच रहे हैं कि यार मुझे करना चाहिए, तो yes definitely you can go with this forensic scientist. आप मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, मेरी आईडी sachin sir physics है, सात्विक थॉट भी हमारा Instagram आईडी है, और मेल आप नोट डाउन कर लीजिए, it is Sachin sir physics at the rate Gmail dot com. आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन, कोई भी हेल्प चाहिए तो आप मुझे डायरेक्टली मेल भी कर सकते हैं और आप मुझे Instagram पे डीएम भी कर सकते हैं। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. मिलता हूँ मैं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, मुस्कुराते रहें, मुस्कुराहट के साथ SSP knowledge आपको देखते रहें। जय हिंद।